हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AJJU EDUCATION LIVE YouTube channel पर। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन, जिससे कि आने वाली वीडियो के बारे में आप सभी को पता चल सके सबसे पहले। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ELECTRICIAN THEORY का MOST IMPORTANT TEST 121 नंबर। पिछले 120 टेस्ट जिसने भी अभी तक नहीं देखे देख सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहां से आप सभी टेस्टों को कवर कर सकते हैं जो हर एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। और बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक, आपको जरूर अच्छे लगेंगे सभी के सभी क्वेश्चंस। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, Murray loop and Varley loop test employ the principles of the, यानी जो मुर्रे लूप है और एक वार्ले लूप लूप परीक्षण होता है वो कौन सा सिद्धांत लागू करते हैं? व्हाइटस्टोन ब्रिज वाला या स्टेयरिंग ब्रिज वाला या सेनन हार्टली लॉ या मैक्सवेल लॉ? ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा व्हाइटस्टोन ब्रिज। तो आपने देखा होगा ये कौन सा होता है व्हाइटस्टोन ब्रिज, जिसके अंदर तीन का मान मतलब तीन रेजिस्टेंस का मान फिक्स होता है, चौथे का हमें याद करना होता है जो वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो नंबर। अब बात आती है in constructions of power transmission cables armouring is done by using. Power transmission cable के निर्माण में आर्मरिंग कैसे किया जाता है? लेड की धात्विक शीट के द्वारा या गैल्वेनाइज्ड स्टील यानी जो इस्पात होता है उसके तार द्वारा या हेशियन टेप के द्वारा या कलईदार तांबे के द्वारा जिसको टिनेड कॉपर बोला जाता है। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा galvanised iron, sorry galvanised steel wire. यानी पावर TRANSMISSION केबल्स के निर्माण में आर्मरिंग जो होती है वो गैल्वेनाइज्ड स्टील या इस्पात द्वारा किया जाता है। केबलों को यांत्रिक आघातों से बचाने के लिए बेडिंग से ऊपर जो आर्मरिंग की एक या दो परत चढ़ाई जाती है और जो आर्मरिंग गैल्वेनाइज्ड स्टील या एल्यूमिनियम के तारों या पत्तियों से निर्मित एक प्रकार की जाली होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तीन नंबर। अब बताते हैं हाई टेंशन केबल में ऑपरेटिंग वोल्टेज की सीमा क्या है? अबव तैतीस केवी या बारह से लेकर बीस केवी या इक्कीस से तैतीस केवी या एक से ग्यारह केवी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो Bihar state power holding company limited के एग्जाम में पूछा गया था। हाई टेंशन केबल में ऑपरेटिंग वोल्टेज की सीमा क्या रहती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से ग्यारह केवी तक, मतलब डी ऑप्शन। अब थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए, हाई टेंशन केबल में ऑपरेटिंग वोल्टेज की सीमा एक से लेकर ग्यारह केवी तक होती है, जबकि एक वोल्टेज से नीचे की जो केबल होती है उसको एलटी यानी लो टेंशन केबल, और जो ग्यारह किलो वोल्ट से ऊपर की केबल होती है उसे एसटी केबल्स बोला जाता है, मतलब सुपर टेंशन केबल्स बोला जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चार नंबर, कौन सी वितरण प्रणाली अधिक भरोसेमंद होती है? Ring main system, tree system या radial system? All are equally reliable, यानी सभी समान रूप से भरोसेमंद होती है। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा।
कौन सी वितरण प्रणाली अधिक भरोसेमंद होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, रिंग मैन सिस्टम, मतलब वलय मुख्य प्रणाली। इसमें चारों ओर साइड से तारों को निकाला जाता है लाइन को कंट्रोल करने के लिए। जैसे मान लो कल को इसके अंदर कोई भी दिक्कत आ जाती है तो एक लाइन के अंदर हमें अगर लाइन सही है तो उसके अंदर हमें बिजली को छोड़ना है तो आप उसको छोड़ सकते हैं दूसरी साइड से क्लोज करके। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पाँच नंबर। अब बात आती है the test used to locate high resistance fault in low resistance conductor circuit. कम प्रतिरोध चालक परिपथ में उच्च प्रतिरोध दोष को स्थापित करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला टेस्ट कौन सा होता है? ओपन सर्किट टेस्ट या मुर्रे लूप टेस्ट या star and delta loop test या हॉपकिंस टेस्ट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मुर्रे लूप टेस्ट बोला जाता है। यानी मुर्रे लूप परीक्षण का प्रयोग लघु पतित और ग्राउंड फॉल्ट को प्राप्त करने के लिए किया जाएगा। इसको नोट कर लेना, MOST IMPORTANT QUESTION है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है छह number, length of the cable is doubled its capacitance C will be. यानी केबल की लंबाई को हम दुगुना कर रहे हैं तो उसकी धारिता है जो सी है तो वो क्या हो जाएगी? वो वन फोर्थ मतलब एक चौथाई हो जाएगी या वन हाफ आधी हो जाएगी या डबल्ड हो जाएगी मतलब दोगुनी हो जाएगी या इसमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? केबल की लंबाई दोगुनी करने पर उसकी धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी वो दोगुनी हो जाएगी, क्योंकि लंबाई बढ़ने पर कैपेसिटर की जो धारिता है वो हमेशा बढ़ेगी, ये आपको पता है। सी मतलब संधारित्र की धारिता है, जो संधारित्र के प्लेटों की दूरी और उनके बीच जो प्रयुक्त डाई इलेक्ट्रिक पदार्थ होता है और प्लेटों का क्षेत्रफल होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है या निर्भर करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सात नंबर। अब बात आती है the advantage of the Varley loop test over Murray loop test is, यानी मुर्रे लूप परीक्षण की तुलना में वार्ले लूप परीक्षण का लाभ क्या होता है? क्या इसका प्रयोग लघुपथ दोष को स्थानगत करने के लिए किया जा सकता है या लघु प्रतिरोध का निर्धारण किया जा सकता है या इसका प्रयोग भूदोष को स्थानगत करने के लिए किया जा सकता है या इनकी शुद्धता उच्चतर होती है, देयर एक्यूरेसी इज हायर. बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। अब थोड़ा ध्यान से सुन लेना इसके बारे में। मुर्रे लूप परीक्षण की तुलना में वार्ले लूप परीक्षण का लाभ यह है कि इसका प्रयोग भूदोष को स्थानगत करने के लिए किया जाता है, मतलब can be used for localising the earth fault. Next हमारा क्वेश्चन है आठ नंबर। अब बात आती है when localising ground fault with the help of a loop test the resistance of a fault. Loop परीक्षण के माध्यम से भूदोष को स्थानांतरित करने करते समय दोष का जो प्रतिरोध है वो क्या रहेगा? अफेक्ट द बैलेंस कंडीशन यानी संतुलन स्थिति को प्रभावित करता है, या affect the value of the cable resistance cable प्रतिरोध के मान को प्रभावित करता है, या affect the sensitivity of the bridge यानी सेतु की जो संवेद्यता होती है उसको प्रभावित करता है, या उपरोक्त सभी सही है इसमें। क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझ समझिएगा, आंसर अपने आप माइंड में आ जाएगा जिसने भी इसको रीड कर रखा है ऑलरेडी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी affect the value of a cable resistance, मतलब केबल प्रतिरोध के मान को प्रभावित करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नौ नंबर। अब बात आती है एक केबल की जो विशेषता है वो प्रतिबाधा लगभग क्या होती है? 300 ओम, 50 ओम या 5 ओम या 2 ओम। एक केबल की विशेषता प्रतिबाधा लगभग क्या रहेगी? The characteristic impedance of a cable is about. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मतलब 50 रहेगी, 50 ओम, क्योंकि एक केबल की जो विशेषता प्रतिबाधा है वो लगभग 50 ओम होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 10 नंबर। अब बात आती है मुर्रे और Varley and Fisher loop test are used for, यानी मुर्रे और वार्ले और फिशर लूप टेस्ट का प्रयोग किसके लिए होता है? केबल में शॉर्ट सर्किट फॉल्ट या केबल में ओपन सर्किट फॉल्ट या केबल में शॉर्ट सर्किट और ग्राउंड फॉल्ट या केबल में ओपन सर्किट और ग्राउंड फॉल्ट। ये क्वेश्चन अगर आपके ध्यान में होगा तो मैंने बताया भी था पीछे इसी टेस्ट में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी short circuit and ground faults के लिए इन मेथड का यूज किया जाता है या इन टेस्टों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ग्यारह नंबर। अब बात आती है which of the following test is carried out to ensure the sufficient strength of a insulation between two and more conductors to avoid leakage between them. निम्नलिखित परीक्षण में से कौन सा परीक्षण दो या दो से अधिक चालकों के बीच इंसुलेशन की पर्याप्त क्षमता को सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है? सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़िए, उसके बाद मैं आपको आंसर बताता हूँ कौन सा इसका राइट होगा। तो चालक व पृथ्वी के मध्य इंसुलेशन प्रतिरोध का परीक्षण या चालकों के मध्य इंसुलेशन प्रतिरोध इंसुलेशन प्रतिरोध का परीक्षण या एकल चरण स्विच की ध्रुवता का परीक्षण या टेस्टिंग ऑफ अर्थ कंटिन्यूटी पथ मतलब पृथ्वी अविच्छिन्नता। निम्नलिखित परीक्षण में से कौन सा परीक्षण दो या दो से अधिक चालकों के बीच इंसुलेशन की पर्याप्त क्षमता को सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी दो या दो से अधिक चालकों के मध्य जो इंसुलेशन की पर्याप्त क्षमता सुनिश्चित करने के लिए चालकों के मध्य इंसुलेशन प्रतिरोध का परीक्षण किया जाता है। ये आपको नोट करना है क्योंकि चालकों के मध्य परीक्षण से पता चलता है कि चालक शॉर्ट सर्किट है या ओपन सर्किट है, तो नहीं है। समझे आगे होगा आप को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बारह नंबर। अब बात आती है the Ferranti effect is observe in, मतलब फेरांटी प्रभाव देखा जाता है डीसी लाइंस में, एसी लाइंस में या टेलीफोन लाइंस में, नेटवर्क लाइंस में, किसमें देखा जाता है फेरांटी प्रभाव को? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी एसी लाइंस में देखा जाता है। नोट कर लेना, गांठ बांध लेना इस क्वेश्चन के लिए आप, ये MOST IMPORTANT QUESTION है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। संचरण लाइन के प्रेषण सिरे की अपेक्षा ग्राही सिरे का वोल्टेज अधिक होने की घटना फेरांटी प्रभाव कहलाती है। दोबारा सुन लीजिए एक बार, संचरण लाइन के प्रेषण सिरे की अपेक्षा ग्राही सिरे का जो वोल्टेज होता है वो अधिक होने की घटना फेरांटी प्रभाव कहलाती है। यह प्रभाव संचरण लाइनों के नो लोड या निम्न भार की स्थिति में देखा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तेरह number, the multimeter can not be used to measure the, यानी मल्टीमीटर से क्या हम नहीं माप सकते हैं? करंट मतलब धारा, या रेजिस्टेंस जिसको प्रतिरोध बोला जाता है, या फ्रिक्वेंसी जिसको आवृत्ति बोलते हैं, या वोल्टेज जिसको वोल्टता बोला जाता है हिंदी में। तो क्या चीज हम नहीं माप सकते मल्टीमीटर के द्वारा? तो दोस्तों सिंपल सी बात है, फ्रीक्वेंसी को नहीं माप सकते। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चौदह number, the ratio of maximum generator demand to generator capacity, generator क्षमता से अधिकतम जनरेटर मांग का अनुपात क्या होता है? यूटिलाइजेशन फैक्टर या प्लांट यूज फैक्टर या डिवर्सिटी फैक्टर या प्लांट कैपेसिटी फैक्टर। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? जनरेटर क्षमता से अधिकतम जनरेटर मांग का अनुपात क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यूटिलाइजेशन फैक्टर, जिसको उपयोग कारक बोला जाता है। यह उत्पादित किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच एवं संयंत्र क्षमता तथा संयंत्र के उपयोग घंटों का गुणनफल का अनुपात होता है और इसका मान हमेशा एक से कम होता है, ये नोट कर लेना। और किसमें मापा जाता है? के डब्ल्यू एच में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पंद्रह नंबर। अब बात आती है the economic size of conductor is determined by, किसी चालक का मितव्ययी यानी इकोनॉमिक आकार ज्ञात किया जाता है किरचॉफ के नियम के द्वारा या ओम के नियम से या केल्विन के नियम से या फेराडे के नियम से। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता होगा तो फटाफट आंसर टाइप कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी केल्विन्स लॉ। चालक का मितव्ययी या इकोनॉमिक आकार केल्विन के नियम से ज्ञात किया जाता है। और केल्विन के जो नियम का मुख्य उद्देश्य होता है वो ये होता है कि विद्युत शक्ति संचरण लाइनों में प्रयुक्त चालक का साइज कम से कम हो ताकि लाइन पर होने वाला चल और अचल व्यय भी कम से कम हो, मतलब उसका हानि और उसका जो रेजिस्टेंस वगैरह वो भी कम से कम हो, बाधा जिसको हम बोलते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी सबसे पहले तो ये कमेंट करके बताइए, और डेली इसी प्रकार की क्लासेस देखने के लिए AJJU EDUCATION LIVE YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आने वाली वीडियो के बारे में आप सबको पता चल सके। सबसे पहले नोटिफिकेशन के जरिए डेली क्लासेस होती है इसी चैनल पर। धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो में जुड़ने के लिए और इसको देखने के लिए। आपके दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन सभी को पता चल सके इन क्लासेस के बारे में। आपके पास जितने भी स्टडी के ग्रुप्स बने हुए हैं व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे, उनमें शेयर कीजिए दब के, जिससे कि हमारा भी हौसला बढ़े, और लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे हमें पता चले भी कितने स्टूडेंट्स को ये वीडियो पसंद आया है। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।